Hey guys, so welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपना व्लॉग। I hope कि आप सबको पसंद आए, थोड़ा सा भी पसंद आता है और क्या पसंद आता है मुझे अपना कमेंट देना मत भूलेगा। Love to all my viewers, love to all my subscriber. इतना ज़्यादा आप लोग सपोर्ट देते हैं, thank you so much. और अगर फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो को वॉच कर रहे हैं, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा। Friends, I always wait for your comment. तो आज का वीडियो होने वाला है special. Good morning everyone. Morning के 5:30 एम हो चुके हैं। मैं आई हूँ किचन में, रोशनी के लिए टिफ़िन तैयार करना है और इसके लिए मैं बनाने वाली हूँ sandwich, जिसके लिए वेजिटेबल चॉप कर लिया है, जैसे कि खीरा है, स्वीट कॉर्न है और साथ में कैरेट यानी गाजर है, पत्ता गोभी है, शिमला मिर्च, ये सारा कुछ मैंने बारीक चॉप करके रख लिया है। स्वीट कॉर्न है तो ऐड कर सकते हो और जो भी पसंद की सब्जी है ना वो डाल सकते हैं इस तरह से। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसकी बनेगी फिलिंग। तो मैंने दही लिया है, ये थोड़ा सा हंग कर्ड है। आप बिल्कुल जो है ना पानी बिल्कुल निकल जाता है, या तो मसलिन क्लॉथ में या जो छन्नी होती है ना उसमें दही डाल लीजिए और उसका जो भी पानी है ना बिल्कुल निकल जाता है, वो थिक कर्ड आपके पास रह जाता है। उसी को ऐड करना है, यानी गाढ़ी वाली दही जिसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होता है। और साथ में इसमें सीजनिंग ऐड कीजिए, लाइक चिली फ्लेक्स ऐड कीजिए, जो भी आपके पसंद का है ना, मिक्स हर्ब ऐड कर सकते हैं, काली मिर्च का पाउडर और साथ में इसमें स्वाद के हिसाब से नमक ऐड किया है। और थोड़ा सा जो मैगी का मैजिक मसाला है ना वो मैंने ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये फटाफट से sandwich बन जाती है। अच्छे से इसको मिक्स करना है। सब्जी जितनी ज़्यादा बारीक चॉप करेंगे ना उतनी ज़्यादा sandwich अच्छी भी बनती है और उतना ज़्यादा जो कच्चापन जैसा भी नहीं लगता है, अच्छा सा टेस्ट आता है एक्चुअली। और इसके बाद जो है ना मैंने ऐड कर दिया है इस सब स्टफिंग को ब्रेड के ऊपर और अच्छे से लेयर लगा दूंगी इसका। और मैं इसको sandwich मेकर होता ना उसमें इलेक्ट्रिक वाला, उसको मैं यूज़ करने वाली हूँ। आप चाहे तो तवा में भी बना सकते, ग्रिल पैन में भी ये बन जाता है। तो इस तरह से अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी। तो बस मैं इसको टोस्टर में सेकने वाली हूँ और अच्छे से एक्चुअली ग्रिल मार्क्स सा भी आ जाता है, अच्छा भी लगता है और फटाफट से एक्चुअली सिक भी जाता है। तो मैं उसी का यूज़ करने वाली हूँ। इस तरह से अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। अपने पसंद का कोई भी, जैसे कि आप चाहे तो ब्लांच किया हुआ पालक भी ऐड कर सकते हो, जो आपको पसंद है। इस तरह से जो है ना बनकर तैयार है। बस इसको ग्रिल कर लेती हूँ मैं। थोड़ा सा मैंने बटर ऐड कर दिया है। ये एक्चुअली प्री हीट होता है ये टोस्टर, फिर इसके बाद ऑटोमेटिक ग्रीन सिग्नल सा हो जाता है। फिर जब इसको लॉक करते हैं फिर ऑटोमेटिक अपने आप क्लोज़ भी हो जाता पकने के बाद। तो ये काफ़ी अच्छा है, फटाफट से हो भी जाता है, तवा में भी कर सकते हैं। टेस्ट वाइज तो वही आता है, बस इसमें थोड़ा सा देखने में लुक वाइज अच्छा आ जाता है। तो बस मैंने लगा दिया इस तरह से टोस्टर में और ये बनकर तैयार है फ्रेंड्स, इजी बिल्कुल एकदम और हेल्दी भी है, साथ में काफ़ी सारे वेजिटेबल्स है और इसमें दही है। तो दही आपको जो है ना फ्रेश वाली ही लेनी है तो अच्छी लगती है ये। और जो भी अपने पसंद का मिर्च मसाला ऐड कर सकते हैं, जैसे छोटे बच्चे हैं तो कम डालिए, थोड़े से बड़े बच्चे हैं तो ग्रीन चिलीज़ वगैरह भी ऐड कर सकते हो। इस तरह से तैयार है फ्रेंड्स। और अपने पसंद का कोई भी, जैसे कि आप इसको चाहो हल्का सा फ्राई वेजिटेबल्स डाल के भी बना सकते हैं दही के साथ मिक्स करके। और ये है बस उसका टिफ़िन लगा दूँगी मैं रोशनी का। इसी तरह से sandwich मैंने कट कर दिया, थोड़ा सा पपाया है और एप्पल रख दिया है मैंने। तो यही है आज रोशनी का टिफ़िन। और रोशनी को अभी मैं देने वाली हूँ कॉर्नफ्लेक्स। तो दूध को मैंने बॉईल कर लिया था, कॉर्नफ्लेक्स ऐड कर दिया है साथ में, और ऑलरेडी हल्का सा शक्कर मैंने ऐड कर दिया है और साथ में उसको बनाना दे दूँगी, वो अभी खा लेगी। तो रोशनी बस अभी नाश्ता करेगी और ये निकलेगी स्कूल को। बाकी मॉर्निंग का जैसा मेरा डेली का जो शेड्यूल है ना वही सारा कुछ चलता रहता है। तो वो अब नीचे उतर गई है, नीचे वैन वाले आ जाते हैं और हॉर्न भी मार देते हैं ना तो ऊपर में आवाज़ आ ही जाती है एक्चुअली। और इसके बाद जो है मैं बनाने वाली हूँ उपमा नाश्ता के लिए। तो थोड़ा सा उपमा बनाऊंगी पापा के लिए, यानी मेरे फादर इन लॉ और मेरे लिए। थोड़ा सा तो मैंने तेल डाला है, सरसों ऐड किया है, चना ऐड किया है, चना जो दाल होती है ना उड़द दाल, और थोड़ा सा मूंगफली ऐड किया है। इसको हल्का सा पका लेंगे और साथ में इसमें करी पत्ता भी ऐड कर लेंगे। हल्का सा इसको भून लेना है, जो दाल ज़्यादा कुक ना हो जाए और फली भी जो है ना मूंगफली थोड़ी सी पक जाए। करी पत्ता पक चुका है और इसमें अपने पसंद का कोई भी वेजिटेबल्स ऐड कीजिए। मैंने प्याज ऐड किया है, साथ में इसमें कैरेट है यानी गाजर है, शिमला मिर्च है, बारीक कटा हुआ मिर्च है, जो भी पसंद का वेजिटेबल्स है डाल सकते हो। एक तो हेल्दी ऑप्शन भी है। और इसको हल्का सा भून लिया था और इसके बाद मैंने सूजी ऐड किया है एक बोल के करीब और इसमें नमक स्वाद के हिसाब से ऐड करेंगे। और इसी सब्जी के साथ हम सूजी को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। चाहे तो पहले से रोस्ट किया हुआ भी सूजी बहुत लोग डालते हैं, मैं इसी सब्जी में भी रोस्ट कर लेती हूँ, कभी कभार अलग से रोस्ट करके भी रख लेती हूँ और ऐसे भी कर सकते हैं। बस इसमें मैंने फ्रोज़न मटर होता ना वो मेरे पास था, वो ऐड कर दिया, मिक्स किया है और इसमें पानी ऐड किया है मैंने, चार कटोरी के करीब पानी ऐड किया है मैंने और इसको अच्छे से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर कुक कर दिया है। ये पैन छोड़ने लगेगा, बस उपमा बनकर तैयार है। और इसमें थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर दीजिए। तो अभी मेरे पास नींबू नहीं था, वरना हाफ लेमन जूस अगर आप ऐड करते हो ना तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और बस पापा आ चुके हैं, चाय भी मैंने बना ली थी और इसको प्लेटिंग कर दूंगी। ये वेजिटेबल उपमा बनकर तैयार है। ऊपर से थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता ऐड किया है और अच्छा लगता है एक्चुअली। काफ़ी सारे वेजिटेबल्स डाल कर ही मुझे अच्छे लगते हैं। अगर वेजिटेबल्स नहीं हो तो आप प्याज टमाटर से भी बना सकते हो। और इस तरह से बस है, मॉर्निंग की टी बन चुकी है। अब मैं दे देती हूँ पापा को नाश्ता।
तो मॉर्निंग का काम जो भी है सारा कुछ आज मैंने निपटा लिया था, क्योंकि आज टीवी इंस्टॉलेशन वाले आने वाले हैं जो टीवी इंस्टॉल करेंगे मेरे रूम में। तो मेरा नहाना धोना हुआ सारा काम करने के बाद और इसके बाद होती है मेरी पूजा। एज अ मॉर्निंग शेड्यूल मेरा फिक्स्ड है यही सारा कुछ। अगर आप डेली वॉच करते होंगे तो आपको पता होगा कि इस समय काफ़ी टाइम हो जाता है, जैसे कि करीब अभी साढ़े दस बज चुके हैं और फ़ोन भी आया था कि इंस्टॉलेशन वाले आएँगे करके इसी टाइम में। तो मैंने फटाफट से अपनी जो है ना पूजा कर ली थी फ्रेंड्स। और भगवान करे अभी नवरात्रि जैसे चल रहा है ना, माता रानी आप सभी के घर में सुख चैन शांति और समृद्धि प्रदान करे और ईश्वर की कृपा आप सभी पे बनी रहे, हम सब पे। तो उपमा और चाय मैंने गरम कर ली थी और इसके बाद करने बैठी हूँ अपना नाश्ता। और जैसे ही मेरा नाश्ता फिनिश हुआ ब्रेकफास्ट, वो आ गए थे इंस्टॉलेशन वाले और वो टीवी का फिटिंग कर रहे थे। अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं ना, तो आपको शायद नहीं पता होगा। तो ये मेरे लिए बर्थडे सरप्राइज़ गिफ्ट है जो मेरी बड़ी बेटी ने भेजा है, जो जॉब करती है हैदराबाद में और वो अब पहुंचने वाली है। जैसे कि कल बैठेगी वो और फ्रेंड्स परसों पहुंच जाएगी। तो मेरा बर्थडे सेलिब्रेशन करने के लिए वो आ रही है और उसी ने मुझे सरप्राइज़ गिफ्ट भेजा था। ये ऑनलाइन उसने बुक कर दिया था। तो ये टीवी मुझे रिसीव हुआ था कल, तो आज इंस्टॉलेशन वाले आ गए थे और ये फिट करके गए। तो मैंने पहले से ही जो पुरानी टीवी वगैरह ना वहाँ से सारा कुछ हटा के क्लीन करके रख दिया था, ताकि जो इंस्टॉलेशन वाले आए तो फटाफट से काम हो जाए। तो वो करके गए। और इसके बाद मैंने थोड़ा सा ना जो रूम का मेकओवर किया है फ्रेंड्स, तो तो ये जो टीवी के जो वायर होते हैं ना आपके वॉल में दिखते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब दिखते हैं और पूरा लुक बिल्कुल एकदम ख़राब कर देता है। तो मैंने क्या किया, जो स्ट्रिंग थे ना फ्लावर जैसे, उसको मैंने हर जगह जो है ना उसको वायर को कोशिश किया मैंने ढकने का, ताकि थोड़ा सा रूम ना अच्छा सा सेटअप दिखे। और वाकई जो ये टीवी लगने के बाद, ये 43 इंच का टेलीविज़न है फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है वन प्लस का और एज ए एच डी क्वालिटी इसमें गूगल वगैरह सारा कुछ आप कर सकते हो, नेटफ्लिक्स गूगल जो भी है ऑनलाइन सारा कुछ, और मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगा आपका। और इस तरह से मेरा रूम का मेकओवर हो चुका था। अभी तो दिवाली आएगी फ्रेंड्स और थोड़ा बहुत कुछ करना रहेगा। अभी बस फ़िलहाल आई होप कि आपको पसंद आ रहा होगा, बताइएगा कि कैसा लग रहा है। अभी मैंने ऐसे ही किया है, जस्ट ये जो है ना बीच में सेंटर में जो टेबल रखा है टीवी के नीचे, उसको मैं हटाऊंगी तो आप देख सकते हो क्लैरिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है टीवी की। तो फ्रेंड्स ये सारा कुछ जो क्लीनिंग वगैरह करने के बाद ना मैं काफ़ी ज़्यादा थक गई थी और इसके बाद मैंने व्लॉग को कंटिन्यू नहीं किया था। ये नेक्स्ट मॉर्निंग का है ना जो मैं इंक्लूड कर रही हूँ, ये दूसरे दिन सुबह की जो है ना मैं नाश्ता बनाने वाली हूँ, उसका मैंने ज्वाइन किया है आज के व्लॉग में। तो ये मैं बना रही हूँ मॉर्निंग के लिए दलिया, सभी के लिए ब्रेकफास्ट। और आज है ना रोशनी का रिज़ल्ट डे आउट है, तो मैं जाऊंगी उसका रिज़ल्ट लेने के लिए। और रोशनी को वैसे भी मार्क्स वगैरह पता है और वो क्लास में फ़र्स्ट आई है, तो आज उसका जो है ना साइन वगैरह करके आना है। पेरेंट्स टीचर्स डे मीटिंग है, तो मैं बना रही हूँ सुबह के लिए फटाफट से दलिया। और मैंने थोड़े से तेल में सरसों जीरा को पकाने के बाद मूंगफली को हल्का सा पका लिया है और इसमें बारीक कटा हुआ मिर्च, प्याज है, साथ में करी पत्ता है, जो भी वेजिटेबल्स है ना वो ऐड कीजिए। गाजर, शिमला मिर्च, बीन्स मैंने ऐड करके हल्का सा पका लिया है। फिर इसके बाद मैंने टमाटर ऐड किया है और मूंग दाल और दलिया को मिक्स करके मैं बनाने वाली हूँ हेल्दी सा ब्रेकफास्ट। और इसके बाद जो भी मसाले पड़ते हैं ना वो ऐड करती हूँ मैं, जैसे कि नमक स्वाद के हिसाब से, थोड़ा सा हल्दी, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर ऐड किया है। एक पाउच के करीब मैगी का मैजिक मसाला ऐड किया है और इसको मिक्स करके हल्का सा इसमें पानी ऐड करेंगे और मसाले को थोड़ा सा अच्छे से कुक कर लेंगे। और बस इसके बाद जो है ना मैंने मूंग दाल को ऑलरेडी भिगो के सोक करके रख दिया था थोड़ी देर। और मूंग दाल हाफ़ कटोरी के बराबर मैंने लिया है, हाफ़ से थोड़ा सा कम, फूलने के बाद थोड़ा ज़्यादा हो ही जाता है। और एक कटोरी मैंने दलिया लिया है और इसको ऐड कर दिया। इसके साथ हल्का सा भून लेंगे और मैं इसमें डाल दूँगी पानी। जैसे कि अगर मोटा दलिया है तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, अगर बारीक दलिया है तो पानी थोड़ा सा कम लगता है। तो मैंने इसमें डाला है टोटल चार से पाँच कटोरी के करीब डाला है मैंने। और इसको मीडियम फ्लेम पर एक से दो सीटी आने तक मैं इसको कुक कर दूँगी। बस इसको अच्छे से मिक्स करना है, ढक कर इसको रख दूँगी, इसको लेट लगा दूँगी। तो इसलिए मैंने ये मॉर्निंग का जो है ना सेकंड डे का मैंने ऐड कर दिया था। और कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा थक जाते हैं तो फिर व्लॉग कंटिन्यू करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है, तो मैंने सोचा नेक्स्ट डे मैं कर लूँगी और थक के वो एनर्जी लेवल भी नहीं रह जाती है फ्रेंड्स। तो ये दो सीटी मीडियम फ्लेम पर लग चुकी है। दलिया मुझे थोड़ा सा ड्राई वाला ज़्यादा अच्छा लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो आप पतली वाली जो दलिया खाते हैं ना उससे अच्छा ये हल्का सा थिक वाला दलिया बनाइए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ऊपर से मैंने धनिया पत्ता ऐड किया, हल्का सा घी डाला है और ये तैयार है गर्मा गर्म हेल्दी ब्रेकफास्ट है। एक्चुअली अगर वेट लॉस के लिए भी कर रहे हैं तो ये हेल्दी ऑप्शन है, आप कर सकते हो। मॉर्निंग में दलिया खाइए, सारा दिन जो है ना आपका पेट भरा सा रहेगा। तो पापा को मैंने दे दिया है, ये एक्चुअली नेक्स्ट मॉर्निंग है तो डबल ब्रेकफास्ट जैसा हो गया आपको लग रहा होगा। तो बस इसके बाद जो है रोशनी और मैंने अपने लिए भी निकाल लिया, क्योंकि मुझे फटाफट से जो है ना जाना है इसके स्कूल, पेरेंट्स टीचर मीटिंग है। पता तो है कि रोशनी फर्स्ट आई है, साइन वगैरह करके आना पड़ता है फ्रेंड्स। रोशनी और मैंने भी अपना ब्रेकफास्ट किया है। तो इसी तरह से पूरा टाइम चला जाता है मेरा, स्कूल जाना, कोचिंग जाना, घर का भी काम करना, व्लॉगिंग भी करना। तो रोशनी और मैं पहुंच चुके हैं फ्रेंड्स इसका स्कूल और आप देख सकते हैं रोशनी सिंह ठाकुर स्कोर्ड 93% आया है। साइड में आपको स्कोरिंग दिख रहा होगा फ्रेंड्स और ये सारा कुछ। तो ये टोटल फिफ्थ रैंक काउंटिंग है, उसमें एक ही लड़का फोर्थ आया, बाकी सारी लड़कियों ने बाजी मारी है फ्रेंड्स। और इसके बाद जो है ना साइन वगैरह करने के बाद हम लौट चुके हैं अपने घर की तरफ। बीच में फूल दिखे थे, मैंने फूल ले लिया है क्योंकि कल फिर अष्टमी है ना, मेरा व्रत रहेगा, तो भगवान जी के वहाँ पर पूरा मंदिर में चढ़ाने के लिए मैंने ले लिया था, घर पे ही चढ़ा देती हूँ।
और व्रत रहेगा तो इसीलिए मैंने सोचा बीच में से ही ले लूँ। और फिर थोड़ी देर बाद आके हल्का सा रेस्ट किया मैंने। टीवी रोशनी मस्त एंजॉय कर रही है, नया नया टेलीविज़न गिफ्ट मेरे लिए आया है, बट रोशनी को बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। तो फ्रेंड्स करीब साढ़े बारह हो चुके हैं, मैं आई हूँ अपने किचन में और आज मन नहीं कर रहा था जैसे कि दाल चावल रोटी सब्जी बनाने का, तो आज मैं बनाने वाली हूँ Bread pakoda. मैंने थोड़े से तेल डाला है कढ़ाई में, इसमें जीरा और सरसों को पका लूँगी और इसके बाद जो है ना, इसके पकने के बाद बारीक कटा हुआ प्याज है, साथ में मिर्च ऐड किया है। इसको अच्छे से गोल्डन होने तक पकाऊंगी। थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट वो भी ऐड कर दूंगी, अच्छा सा टेस्ट देगा। और ये आलू की स्टफिंग होने वाली है Bread पकौड़े के लिए, उसी का मैं तैयारी कर रही हूँ। इसको भी अच्छे से भून लेते हैं, जो कच्चापन है ना वो पेस्ट का वो निकल जाएगा। और अच्छे से ये ब्राउन होने के बाद बाकी के जो रेगुलर मसाले होते हैं, नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला मैंने ऐड किया है। और मसाले को भी थोड़ा सा अच्छे से कुक करेंगे। इसमें हल्का सा मैं ऐड कर लूँगी पानी, ताकि मसाले जो है ना अच्छे से कुक हो जाए, जो कच्चापन है बस वो निकल जाता है। आलू को मैंने ऑलरेडी बॉईल करके रख लिया था, तो हल्का सा पानी डालकर इसको भून लेना है। और कोचिंग तो अभी इसका लगातार शायद चलने वाला है, हो सकता है सर भी छुट्टी दे दे, और कब देंगे पता नहीं, बट हाँ कोचिंग के लिए तो मुझे इसको छोड़ने जाना पड़ता है। स्कूल की छुट्टी हो गई बट अभी भी रेस्ट नहीं है, कोचिंग तो चलेगा ही। Let's see, अगर छुट्टी दे दे तो थोड़ा सा मुझे भी आराम हो जाता है फ्रेंड्स। और बस मैंने इसमें बॉईल किया हुआ आलू को डालकर हल्का सा भून लूँगी और आलू का मसाला बनकर तैयार है। और ये Bread pakoda एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनता है बिल्कुल। और ये बस मैंने प्लेट में निकाल लिया, हल्का सा ठंडा हो जाएगा ना, बस मैं इसको ब्रेड में स्प्रेड कर दूँगी। तो बस ये स्लाइस में ऊपर में थोड़ा सा अच्छे से स्टफिंग कीजिए तो अच्छा लगता है, वरना ऐसा लगता है कि बेसन का टेस्ट आ रहा है तो वो टेस्ट नहीं आता है। थोड़ा सा जो फिलिंग है आलू की फिलिंग का भी टेस्ट आना चाहिए तो अच्छा लगता है। तो इस तरह से बस स्प्रेड कर दूंगी। और चटनी मैंने ग्रीन चटनी ऑलरेडी बना लिया था, इसके साथ ग्रीन चटनी सॉस के साथ भी अच्छा जाता है ये Bread pakoda. तो थोड़ा कभी कभार चेंज हो जाता है क्योंकि पापा की भी पसंद है, कुछ भी खा लेते हैं, उनका उतना ज़्यादा तो टेंशन नहीं है। एक आध जो कुछ चीज़ें हैं ना वो नहीं खाते, बस ये सब तो बड़े मज़े से खा लेते हैं। हाँ पिज़्ज़ा वगैरह नहीं खाते हैं, लेकिन ब्रेड जैसे पाव भाजी खा लेते हैं, sandwich वगैरह भी खा ही लेते हैं, लेकिन पिज़्ज़ा वगैरह थोड़ा सा उनको अच्छा नहीं लगता है और नूडल्स वगैरह नहीं खाते हैं। तो ये तो खा लेंगे। मैंने सोचा चलो तीनों का एक ही जैसा पसंद है तो यही बना लिया जाए। तो ब्रेड में मैंने स्टफिंग कर ली है। बस अभी मैंने लिया है एक बोल में बेसन, थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे क्योंकि बेसन की चीज़ों में ना अजवाइन डालते हैं ताकि डाइजेशन हो सके। अच्छे से क्रश करके डालना है। इसमें थोड़ा सा मिर्ची पाउडर मैंने ऐड किया है, नमक स्वाद के हिसाब से ऐड करना है। और इसमें थोड़ा सा मैंने ऐड किया है धनिया पत्ता। थोड़ा सा इसमें खाने वाला सोडा ज़रूर ऐड कीजिए जिससे कि लाइट एंड फ्लफ़ी बनेगा। तो हल्का सा सोडा ऐड करते हैं तो आपके गले में जो ड्राइनेस जैसा नहीं लगेगा। जब भी कभी बेसन का खाते हैं ना तो थोड़ा सा ड्राई जैसा लगता है, हल्का सा सोडा ऐड कर लेने से बिल्कुल लाइट बनेगा। और इसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करना है।
थिक सा बैटर तैयार करेंगे, बहुत ज़्यादा भी पतला नहीं, बहुत ज़्यादा भी थिक नहीं, मीडियम वाला, ताकि वो ब्रेड में अच्छे से जो है ना लिपट जाए, जैसे तभी अच्छे से रहेगा, वरना क्या है फ्लो हो जाएगा या बहुत ज़्यादा लेयर पतली भी रहती है तो भी टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो इस तरह से अच्छे से फेंट लेना है, बैटर बनकर तैयार है। बस इसको तेल को मैंने ऑलरेडी गर्म कर लिया था और मीडियम फ्लेम पर इसको सेक लेना, फटाफट से ये तैयार भी हो जाता है। बस मैंने डिप किया और इसको अच्छे से सेक लूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। जब एक तरफ का सिक जाए ना तो फ्रेंड्स अक्सर जो तेल है ऊपर गरम ज़रूर ऐड करना चाहिए, ताकि जब आप पलटते हो ना तो ये चिपकता नहीं है। तो इसमें क्या है, ये जो गरम गरम तेल है मैं ऊपर डालते जाऊँगी, इससे ये फूलेगा भी अच्छे से। तो इस तरह से जो भी है पकौड़े वगैरह तलते हैं और इस तरह से जो है ना ब्रेड के आइटम को भी ऊपर से ऑयल या bread pakoda बनाते हैं तब भी ऊपर में गरम तेल ज़रूर ऐड कीजिएगा। अगर इस तरह से आप जब पलटते हो तो अच्छा सा आप देख सकते हो कितना अच्छा सा फूला है। तो ये बोथ साइड में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया। इसी तरह से मैं सेक लूँगी सारे। तो ये ब्रेड पकौड़े काफ़ी ज़्यादा अच्छे बने थे फ्रेंड्स। इस तरह से बनाइएगा तो बहुत अच्छे फ्लफ़ी बनेंगे एकदम। और चटनी मैंने दे दिया था, प्लेटिंग कर दी है, बस ये लोग एंजॉय कर रहे हैं। मैंने भी खाया था और काफ़ी अच्छे बने थे। बस इसके बाद रोशनी ऑलरेडी तैयार हो चुकी है, कोचिंग का टाइम भी हो जाता है, तो आज तो पूरा दिन ऐसे ही गया है, स्कूल और कोचिंग यही करते हुए पूरा वक्त निकल जाता, पता ही नहीं चलता कब सुबह से रात हो जाती है। तो बस जैसे इसको कोचिंग से लाने के वक्त ना मैं आ गई थी यहाँ पर स्वीट शॉप में, बगल में ही है, पूरा मेन मार्केट पड़ता है। तो मैंने थोड़ी सी मिठाई ले ली थी, ये रसगुल्ला और साथ में ये बेक्ड वाली है ना, छेने की मिठाई है स्टफिंग वाली। और यही क्योंकि आज रोशनी फ़र्स्ट आई है तो मिठाई तो थोड़ा बनता है, भगवान जी के पास भी मैं रख दूँगी। और इसके बाद मैं तैयारी करूँगी, थोड़ा सा स्नैक्स बनाऊँगी, कभी कभार टिफ़िन में भी थोड़ा सा देने को हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये मैं बनाने वाली हूँ मसालेदार नमक पारे होता है ना, और इसमें थोड़े से मसाले पड़ते हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैंने लिया है मैदा, इसमें नमक स्वाद के हिसाब से ऐड किया है, मिर्ची का पाउडर ऐड करना है और चिली फ्लेक्स भी ऐड करना है। और कसूरी मेथी को इस तरह से क्रश करके डालिएगा और ये मसालेदार नमक पारे काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स और इसके बाद हमें ऑयल ऐड करना होता है। तो ऑयल जब आप डालते हैं ना, इसको बोलते हैं मोइन। तो इसे कितना डालना है उसका अंदाज़ आपको खुद ही लग जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर लीजिए और अच्छे से जो आटे को ना मिक्स कर लीजिए, यानी ये मैदा है, अच्छे से मिक्स कीजिए। इससे क्या होता है, थोड़ा सा दरदरा जैसा ये हो जाता है ब्रेड क्रम्स के जैसा। और जब आप मुट्ठी बांधोगे ना, अगर आपका मुट्ठी बन जाता है तो समझ लीजिए इसमें जो आपने ऑयल डाला है मोइन, वो बिल्कुल परफेक्ट है। अगर ये खुल खुल जाता है तो आपको थोड़े से और डालने की ज़रूरत है। तो आप देख सकते हो जो ऑयल है बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि मुट्ठी बनने लगा है। और इसके बाद थोड़ा सा पानी डालकर इसका सेमी सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा भी हार्ड नहीं, बहुत ज़्यादा भी सॉफ्ट नहीं। तो पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी। अच्छे से इसको नीट कर लिया है और इसके बाद थोड़ी देर ढककर जब रख देते हैं ना तो आटा सेट हो जाता है। तो ये डो बनकर तैयार है, इसको ढककर रख दूँगी। बहुत ज़्यादा भी हार्ड बना लेंगे तो भी अच्छा नहीं बनेगा, बहुत ज़्यादा अगर सॉफ्ट आटा हो जाता ना तो भी अच्छा नहीं बनता है। तो मीडियम रखना है और थोड़ी देर बाद रखने के बाद भी ये हल्का सा ढीला हो ही जाता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से जब आप बेलते हो ना तो अलग से कोई भी ऑयल या अलग से कोई भी आपको आटा डस्टिंग करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस इसको अच्छे से बेल लेना है। बहुत ज़्यादा भी थिक नहीं बनाऊंगी, बहुत ज़्यादा भी पतला नहीं। और बस इसको इस तरह से रोल कर लिया है मैंने और इसके पीसेस कट कर लूँगी। और जैसा चाहो आप रिंग जैसा भी कट कर सकते हैं, किसी मोल्ड से भी कट कर सकते हैं। और ये मसाले एक्चुअली नमक पारे जो बन रहा है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। शेप आपका मन जैसा भी दे सकते हो। और तेल को मैंने ऑलरेडी चढ़ा दिया है। तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म करना है, फिर मीडियम टू स्लो फ्लेम पर इसको सेकना होता है ताकि ये अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाए। तो बहुत ज़्यादा मैं थिक नहीं बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा भी पतला नहीं। तो अच्छे से आप देख सकते हो तेल गर्म है, मीडियम टू स्लो फ्लेम पर बस इसको करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इसी तरह से सारा मैं कर लूँगी। तो as a tea time snacks भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा बना के भी एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हो। ट्रैवलिंग के लिए भी ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि ये ख़राब नहीं होती। तो इसी तरह से बैच वाइज मैं सारा कुछ जो है ना तल के निकाल लूँगी ये नमकीन। तो ये अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, सारा कुछ मैंने इस तरह से तल लिया है। और ये जो मसालेदार बनाएंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। नॉर्मल वाला जो होता है ना नमक अजवाइन डालकर, बट इस तरह से थोड़ा सा मसाले डाल लेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है। हल्का सा ये ठंडा होने के बाद ना फ्रेंड्स मैंने इसको डाल लिया है एयर टाइट कंटेनर में।
तो ये टी टाइम स्नैक्स बनकर तैयार है और ये मिठाई अब मैं दे देती हूँ। करीब साढ़े छः बज चुके हैं तो चाय वगैरह मैंने नहीं बनाया था। ऑलरेडी ये मिठाई है तो इसी को हम लोग खाएँगे। और ये काफ़ी अच्छा, ये जो ब्राउन वाली मिठाई है ना, छेने वाली बेक्ड, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। रसगुल्ला तो सभी ने खाया है, ये थोड़ा सा डिफरेंट टेस्ट लगा था, मैंने दुकान में टेस्ट किया था तो मैंने बोला यही पैक कर दो, तो वो पापा एंजॉय कर रहे हैं और रोशनी को भी मैं दे दूँगी और साथ में मैं भी टेस्ट करने वाली हूँ। तो आज का पूरा दिन मेरा इसी तरह से बहुत ज़्यादा बिजी रहा। And love to all my viewers and subscriber for supporting me so much.
रोशनी के फर्स्ट आने की खुशी में रोशनी खा रही है मिठाई। रोशनी के फर्स्ट आने की खुशी में गाइस आप भी एंजॉय कीजिए हमारे साथ। आज का व्लॉग मैं ही एंड करती हूँ। I hope you like my video. तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Tata and bye bye.